आप लोगों ने carbon dating, carbon विधि के बारे में सुना होगा और समय-समय पर ये काफ़ी चर्चा में भी बनी रहती है। और कार्बन डेटिंग से किसी वस्तु या आप देखिए जीवाश्म की उम्र का पता लगाया जाता है, किस वस्तु की उम्र कितनी पुरानी है ये वस्तु। और अभी हाल ही में आप देख रहे होंगे कि ज्ञानवापी परिसर का मामला बनारस में चल रहा है और ऐसा माना जाता है कि हमारे देश में तीन हज़ार से ज़्यादा ऐसे स्थान हैं जहां हिंदुओं और मुस्लिमों के बीच विवाद की वजह बने हुए हैं। और एक ही आप देखिए मुद्दा जिसने पूरे देश को हिला के रख दिया था, उस समय आप देखिए हिंदू मुस्लिमों के बीच किस तरह से खाई बढ़ी, कितने आप देखिए दंगे हुए और बाबरी मस्जिद गिराने के बाद हमारे देश में कई जगह आतंकी हमले भी हुए। जी हाँ, हम लोग राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद विवाद की बात कर रहे हैं। उसके बाद आपने देखा है सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया और अब वहाँ अयोध्या में भव्य राम मंदिर बनाया जा रहा है। अगर बनारस की हम लोग बात करें, एक और आपने देखा होगा एक कानून आया हुआ था, धार्मिक स्थल कानून, जिसे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे के नाम से जानते हैं। देखिए उस समय जो परिस्थिति बनी हुई थी, तो उस समय जो भी कानून बनाने वाले रहे होंगे उनके मन में ये चिंता थी कि अगर इसी तरह के विवाद आगे भी चलते रहे तो देश में अशांति बनी रहेगी। तो इस कानून में कह दिया गया था कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जो कुछ भी हुआ है, चाहे वो आप देखिए किसी भी धार्मिक स्थल तोड़े गए हों या बनाए गए हों, उन सभी को भूलना होगा। लेकिन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जहां मंदिर है वहां हमेशा मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद है वहां हमेशा मस्जिद रहेगी, किसी भी धार्मिक स्थल में परिवर्तन नहीं किया जाएगा। लेकिन इससे आप देखिए राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद के विवाद को बाहर रखा गया था। लेकिन अब आप देखेंगे इस कानून को ही चुनौती दी जाने लगी है। तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि इस कानून का क्या होता है। अगर ये कानून लागू रहता तो आप देखिए इस तरह के आगे कोई विवाद ही ना रहते। तो कार्बन डेटिंग की मांग की जा रही है। और ज्ञानवापी परिसर की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि एक पुराने शिव मंदिर को तोड़कर औरंगजेब ने उन्नीस सौ उनहत्तर में ज्ञानवापी मस्जिद का निर्माण कराया था। ये आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगी। देखिए मथुरा का विवाद हो, अयोध्या का विवाद था, या आप देखिए कि बाबरी मस्जिद का विवाद जो अयोध्या की बात कर रहा हूँ, या बनारस का ज्ञानवापी परिसर की बात हो रही है, ये सभी उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेंगे। और जितने ये धार्मिक और सामाजिक मुद्दे हैं उससे ज़्यादा ये राजनीतिक मुद्दे भी हैं। इनके नाम पर आप देखते हैं कि राजनीति भी खूब होती रहती है। और उत्तर प्रदेश तो राजनीति की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। लखनऊ इसकी राजधानी है।
इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। सबसे ज़्यादा राज्यों से इसकी सीमा लगती है। और विधानसभा में देखेंगे 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और ऐसा माना जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और आप अगर प्रधानमंत्रियों की सूची भी उठा के देखें ना, तो अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब, इनका संसदीय क्षेत्र बनारस है। पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये भी उत्तर प्रदेश से ही आते थे। चलिए फिलहाल हम लोग कार्बन डेटिंग के बारे में बात करते हैं। देखिए, कार्बन डेटिंग की पहले खोज की बात कर लें। कार्बन डेटिंग का इस्तेमाल किसी वस्तु की उम्र का पता लगाने के लिए कार्बन डेटिंग का इस्तेमाल करते हैं। और radiocarbon dating तकनीक का आविष्कार उन्नीस सौ उनचास में, कब? उन्नीस सौ उनचास में शिकागो यूनिवर्सिटी के बिलियर्ड लीबी और उनके साथियों ने किया था। और इसके लिए 1960 में उन्हें इस काम के लिए रसायन का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। अब आप कहेंगे कि नोबेल पुरस्कार क्या होता है, तो अल्फ्रेड का नोबेल का नाम आप लोगों ने सुना होगा, उन्हें नोबेल पुरस्कार का दाता कहा जाता है और ये 1901 से शुरू हो चुके थे। ठीक है, तो उन्हीं की बात हो रही है। हाल में ही बनारस की एक जिला न्यायालय ने ज्ञानवापी मस्जिद परिसर के अंदर पाए जाने वाले विवादित ढांचे की कार्बन डेटिंग करने की याचिका को खारिज कर दिया है। और कार्बन डेटिंग कार्बनिक पदार्थों की आयु का पता करने के लिए व्यापक रूप से उपयोग की जाने वाली विधि है। यानी कि सीधा सा मतलब आप लोग उसके नाम से ही समझ में आ रहा है कि कार्बन से किसी की तिथि का मालूम चलना, कार्बन से किसी की डेट का पता करना, कार्बन डेटिंग। सजीवों में विभिन्न रूपों में कार्बन होता है और डेटिंग पद्धति इस तथ्य पर आधारित है कि carbon 14 रेडियोधर्मी है और उचित दर पर इसका क्षय होता है। सी carbon 14 कार्ब, कार्बन का समस्थानिक है और जिसका परमाणु क्रमांक आप देखेंगे 14, परमाणु द्रव्यमान 14 है, कितना? और वायुमंडल में कार्बन का सबसे प्रचुर समस्थानिक सी ट्वेल्व है, ट्वेल्व, ठीक है, सी बारह। और वायुमंडल में सी चौदह की बहुत कम मात्रा भी मौजूद होती है और वातावरण में सी चौदह और सी सी बारह और सी चौदह का अनुपात लगभग स्थिर और ज्ञात है। उदाहरण के लिए चट्टानों जैसे निर्जीव चीजों की आयु निर्धारित करने के लिए कार्बन डेटिंग पद्धति का उपयोग नहीं किया जा सकता है। साथ ही चा कब साथ ही चालीस हजार से पचास हजार वर्ष से अधिक पुरानी चीजों की आयु कार्बन डेटिंग के माध्यम से नहीं आंकी जा सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आधे जीवन के 8 से 10 चक्रों के बाद सी चौदह की मात्रा लगभग बहुत कम हो जाती है और लगभग पता नहीं चल पाता है, इसलिए इससे इसकी गणना नहीं की जा सकती है। इसके अगर उपयोग की बात करें तो 5000 से 50,000 वर्ष पुराने पचास हजार वर्ष पुराने जीवाश्मों और पुरातात्विक नमूनों की dating की एक बहुमुखी तकनीक साबित हुई है। और इस विधि का व्यापक रूप से भूवैज्ञानिक, मानव विज्ञानी और पुरातत्वविद और संबंधित क्षेत्रों से में जांचकर्ताओं द्वारा उपयोग किया जाता है carbon 14 को। और carbon dating का कार्य चूंकि पौधों और जानवर अपना carbon वायुमंडल से प्राप्त करते हैं और वे सी बारह और सी चौदह को लगभग उसी अनुपात में प्राप्त करते हैं जो कि वातावरण में मौजूद है। और carbon को पौधों carbon को पौधों पौधे प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से, जबकि जानवर मुख्य रूप मुख्य रूप से भोजन के माध्यम से प्राप्त करते हैं। और जब पेड़ पौधे नष्ट हो जाते हैं तो वातावरण के साथ उनका संपर्क खत्म हो जाता है। और रेडियोधर्मी तत्व सी चौदह की जीवन अवधि आदि होने के बाद भी लगभग 5730 वर्ष होती है और जिसे हाफ लाइफ कहा जाता है, जबकि सी बारह स्थिर है। किसी पौधे या जानवर के मृत होने के बाद उसके अवशेषों में सी बारह से सी चौदह में परिवर्तन के अनुपात को मापा जा सकता है और इसका उपयोग जीव की मृत्यु के अनुमानित समय को निकालने के लिए किया जा सकता है कि इस जीव की मृत्यु कब हुई थी। कोई जीवाश्म मिलता है तो आप देखते हैं कि carbon dating होती है ना उसकी, और उसी से मालूम चलता है कि इसकी मौत कब हुई होगी। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। निर्जीव चीजों पर dating का तरीका, radiometric dating के तरीके। इस पद्धति में अन्य रेडियोधर्मी तत्वों का क्षय जो सामग्री में मौजूद हो सकता है dating पद्धति का आधार बन जाता है। और इस प्रकार की इस विधि के प्रकार पोटेशियम आयरन dating और पोटेशियम का रेडियोधर्मी समस्थानिक आर्गन में बदल जाता है और उनके अनुपात चट्टानों की आयु के बारे में साक्ष्य प्रदान कर सकते हैं। यानी कि चट्टानों की आयु की बात हो रही है। Uranium thorium lead dating, uranium और थोरी, थोरियम में कई रेडियोधर्मी समस्थानिक होते हैं और ये सभी स्थिर लेड परमाणु में क्षय हो जाते हैं और सामग्री में मौजूद इन तत्वों के अनुपात को मापा जा सकता है और एवं आयु के बारे में अनुमान लगाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और इतिहास में इन विधियों के बारे में आप लोग पढ़े होंगे कि जब कोई जीवाश्म मिलता है तो उसकी खोज की जाती थी, इस तरह की carbon dating हो, या आप देखिए पेड़ों की उम्र कैसे मालूम की जाती थी, उसके जो चक्र रहते हैं ना उन्हीं से उनकी गणना की जाती है। ठीक है, तो ये carbon dating हो गई, एक सामान्य जानकारी आपको gyanvapi पर मस्जिद के बारे में भी दे दी है और कानून वो भी उन्नीस सौ इक्यानवे का जो है उसके बारे में भी बात कर ली है। नोबेल पुरस्कार जिन्हें मिला है इस विधि के लिए, इस खोज के लिए, उनके बारे में भी बात कर ली है। चलिए इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा। कई बार आप देखते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं और वैसे भी आप देखें चर्चा में काफ़ी बना है, तो मुझे लगता है कि क्वेश्चंस पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है।
ठीक है, और किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो उसका नाम आप लोग नीचे बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।